बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं जी आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे और फिट फाट होंगे। तो आज हम बनाएंगे mix vegetable की सब्ज़ी। सर्दियों का मौसम हो और mix vegetable ना बनाई जाए तो ये हो ही नहीं सकता। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं, शुरू करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक हम्बल सी रिक्वेस्ट है, काइंडली वीडियो को फुल वॉच करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने सब्जियां ली हैं यहाँ पर बिल्कुल फ्रेश, देखिए कितना ज़बरदस्त इनका कलर आ रहा है। एक गुट्टी मैंने मेथी की ली है, आधा किलो मटर में से एक पाव मटर निकले हैं और एक पाव आलू लिए हैं। आलूओं की इस तरह से क्यूब्स में कटिंग कर ली है और आधा किलो गाजरें ली हैं, तीन से चार हरी मिर्चें, एक टमाटर और एक प्याज। एक कढ़ाई मैंने गैस पे रखी है, ऑयल को मैंने डाल दिया, एक कप ऑयल लिया था, इसमें डालूंगी एक प्याज लंबा और बारीक कटा हुआ। प्याज को हम बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, इसका कलर हमने चेंज नहीं होने देना। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी one tablespoon ginger garlic paste. इसको हमने दो से तीन मिनट तक फ्राई करना है ताकि लहसुन का कच्चापन दूर हो जाए। अब मैं स्पाइसेस ऐड करती हूँ। One teaspoon red chilli powder, one four teaspoon turmeric powder, one teaspoon डालूंगी इसमें नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकती हैं। एक टमाटर वो शामिल कर देंगे और इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे। इसके बाद तीन हरी मिर्चें उसको मैंने बारीक काट लिया है और वो भी इसमें मैं शामिल कर दूंगी और इसकी थोड़ी देर भुनाई करूंगी। उसके बाद मैंने जो मेथी काट के रखी थी वो इसमें शामिल करेंगे। मेथी से बहुत ही करारा और बहुत ही डिफरेंट किस्म का टेस्ट आता है mix vegetable के अंदर। उसकी थोड़ी देर बुनाई करने के बाद आलू डालेंगे और अब आलू भी हम इसमें मिक्स करेंगे। तीन से चार मिनट हम अच्छे से मेथी और आलू की भुनाई करेंगे और अब हम शामिल करेंगे इसमें गाजरें। गाजरों को आपने इसी तरह से कटिंग करनी है और फ्रेश बिल्कुल गाजरें लेनी है जो रेड कलर में होती है। उनका टेस्ट और उनका जो बेनिफिट है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। अच्छे से हमने उनकी अब मिक्सिंग कर लेनी है और जब ये अच्छे से मिक्सिंग हो जाए तब हमने इसमें ऐड करनी है मटर। सारी सब्जियों को हम अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे और इसके बाद अब हमने इनकी भुनाई करनी है। हमने वेजिटेबल में बिल्कुल भी पानी एक्स्ट्रा ऐड नहीं करना, सब्जियों को हम उनके अपने ही पानी में पकने देंगे तभी उनका टेस्ट अच्छा आता है। अच्छे से जब सब्जियों की भुनाई होगी, अब मैंने इसमें डाला है वन टीस्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है mix vegetable के अंदर। एक दफ़ा मेरे कहने पे आप लाजमी इसको डाल के देखिएगा, आपको रिज़ल्ट खुद पता चलेगा। लास्ट में हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और इसके डालने के बाद भी हम इसकी थोड़ी सी मिक्सिंग करेंगे क्योंकि हरा धनिया कच्चा होता है।
अब जी हम इसको डिश आउट कर लेते हैं और दिखाती हूँ मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक। तो सर्दियों में बहुत ज़्यादा पसंद की जाने वाली ये सब्ज़ी mix vegetable की रेसिपी रेसिपी को लाजमी ट्राई किया करें और अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।